world cup 2023 का फाइनल मुकाबला भारत वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला जाता है और भारत पूरी तरीके से चोक कर जाता है। पूरे मैच जीतने के बाद यहां पे 10 के 10 मैच जीतने के बाद 11वां मैच हार जाता है भारत। इंडियन cricket टीम का ऐसा प्रदर्शन हमने through out the world cup नहीं देखा, क्योंकि through out the world cup भारतीय cricket टीम विजय रथ पे सवार थी और वो टीम जीत जाती है जो इनिशियली दो मैच हारी हुई होती है। उसके बाद देखिए ऑस्ट्रेलिया टीम जीत जाती है। आप ये देखिए ऑस्ट्रेलिया टीम का सफर और वहीं पे भारत का सफर। अगर ओवरऑल की बात होगी तो सबसे ज्यादा मैच भारतीय cricket टीम ने जीता है, पर world cup यहां पे ऑस्ट्रेलिया को मिला क्योंकि ऑस्ट्रेलिया नॉकआउट फाइनल मुकाबले में यहां पे शानदार तरीके से जीत दर्ज की। पैट कमिंस की तो काफी तारीफें बटोर रहे हैं वो, और पैट कमिंस ने पूरे विश्व में डंका बजा दिया WTC जीतने के बाद और अब ये जो world cup 2023 की ट्रॉफी है वो जीतने के बाद। इसी बीच देखिए मैच खत्म होता है और प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है। इंडिया के हेड कोच Rahul Dravid बयान देने आते हैं और बहुत सारी बातें क्लियर करते हैं और मैच में वहां पे वो कप्तानी के बारे में भी बोलते हैं। Rahul Dravid यहाँ पे rohit sharma के बारे में कहते हुए नजर आए। तो चलिए जरा एक बार उनके बयान पे नजर डालते हैं कि आखिर भारतीय हेड कोच ने अपने बयान में क्या कहा। रोहित एक शानदार लीडर है। उन्होंने इस टीम को बनाने के लिए अपना समय और बहुत सारी ऊर्जा खर्चा की। वो किसी भी तरह की चर्चा के लिए हमेशा उपलब्ध होते थे। उन्होंने हर मैच में हमें एक लय दी और सकारात्मक cricket खेला। उन्होंने खुद भी शानदार बल्लेबाजी की। मैं एक इंसान और लीडर के रूप में उनकी तारीफ करता हूं। रोहित ने शानदार तरीके से टीम का नेतृत्व किया। तो Rahul Dravid ने यहां पे कहा कि देखिए rohit sharma एक बेहतरीन कप्तान है क्योंकि उन्होंने थ्रू आउट यहां पे टीम को अच्छा नेतृत्व किया, टीम को सपोर्ट किया। और कहीं ना कहीं अगर हम ये फाइनल मुकाबला हटा दें और पिछले 10 मुकाबलों की बात करें तो rohit sharma की कप्तानी में कोई भी गलती हमें नजर नहीं आई और परिणाम यही रहा कि भारत दसों के दसों मैच जीतकर यहां पे विजय रथ पे सवार थी। पर 19 नवंबर, जी हां दोस्तों, 19 नवंबर 2023 ये तारीख भारत के लिए काफी गलत तारीख साबित हुई। सेम एज लाइक 2003 में जब भारत ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मुकाबला हुआ था, वहां पे भी भारत हार गई थी। बट इस बार 2023 में किसी ने भी ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि भारत जो है वो इस तरीके से हार जाएगी, क्योंकि भारत विजय रथ पे सवार थी। और उसी में देखिए Rahul Dravid ने यहाँ पे साफ तौर पे rohit sharma की तारीफ करते हुए नजर आए। Few bad chapter doesn't decide your whole story, but लेकिन world cup है जनाब, ये तो 4 साल में आता है।
यहां पे दिल तो टूटे हैं और बाकी देखिए इंडियन cricket टीम खुद भी निराश है अपनी परफॉर्मेंस से। बाकी आपकी क्या राय है, आप कैसा महसूस कर रहे हैं भारतीय cricket टीम के हारने के बाद? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही साथ आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। भारत भले ही चोक कर गया पर toofan sports आपको खबर देने से बिल्कुल भी चोक नहीं करेगा। पचास हजार के हम काफी करीब हैं, हमारे पचास हजार सब्सक्राइबर्स आप प्लीज कंप्लीट करवा दीजिए। toofan sports आपका आभारी रहेगा। जय हिंद।